अरुण यादव कितने तैयार हैं चुनाव के लिए खासतौर पर?
तो ट्वेंटी फोर सेवन तैयार रहते, ट्वेंटी फोर सेवन तैयार रहते। मैंने अपनी उम्मीदवारी मेरे निजी कारणों की वजह से, पारिवारिक कारणों की वजह से विड्रॉ की है।
अरुण यादव की इन दो बाइट्स में कुछ ही दिनों का अंतर है। आखिर उन्हें हुआ क्या है कि इतनी जल्दी उनके इरादे बदल गए? और जनाब, ऐसा भी नहीं है कि अरुण यादव का खंडवा से टिकट फाइनल ही हो गया था। जब टिकट फाइनल हुआ ही नहीं तो दिल्ली जाकर प्रदेश प्रभारी को सोनिया गांधी के नाम पर चिट्ठी सौंपने का मतलब क्या है? सियासत में कभी-कभी ध्यान खींचने के लिए भी इनकार किया जाता है। तो क्या अरुण यादव आलाकमान का ध्यान खींचना चाहते हैं, या फिर वो ये चाहते हैं कि कांग्रेस अब उनका मान मनोबल कर टिकट दे, ताकि कार्यकर्ताओं में ये मैसेज जाए कि वो जबरदस्ती के उम्मीदवार नहीं है, संगठन उनके साथ है।
मैंने अपनी उम्मीदवारी मेरे निजी कारणों की वजह से, पारिवारिक कारणों की वजह से विड्रॉ की है। मुझे सदैव सभी नेताओं का, अध्यक्ष जी का और वरिष्ठ नेताओं का आशीर्वाद प्राप्त हुआ, मेरे परिवार को प्राप्त हुआ है।
अरुण यादव के चुनाव लड़ने से इनकार का चाहे जो भी कारण हो, लेकिन बीजेपी को तो फुल टास्क मिल गई है और दिग्गज मैदान में उतरकर ताबड़तोड़ मनचाहे शॉट भी लगा रहे हैं।
लेकिन जहां तक अरुण यादव की बात है, मुझे ऐसा लगता है कि कांग्रेस के अंदर जिस प्रकार का ऊपर चाहे सोनिया गांधी या राहुल गांधी किसी और को नहीं आने देना चाहते, गांधी परिवार के अलावा कांग्रेस में कोई नहीं आ सकता। इसी प्रकार से Madhya pradesh के अंदर या तो दिग्विजय सिंह जी के बेटा रहेगा या kamal nath जी का बेटा रहेगा।
किसी के भी जमीर पर आप चोट करेंगे तो वो अरुण यादव बनेगा। उनको अध्यक्ष पद से हटा के खुद बन गए थे kamal nath जी अध्यक्ष, और तभी से वो अरुण यादव जी के खिलाफ षड्यंत्र करते थे। एक पिछड़े वर्ग के नेता के साथ में इस तरह का करना, इस सबसे कांग्रेस अब हताशा के दौर में आ गई है इस चुनाव में।
मैं कांग्रेस से कोई चुनाव लड़ना नहीं चाहता और अरुण यादव जी को भी ये लग रहा है कि इन परिस्थितियों में चुनाव लड़ना और भारतीय जनता पार्टी से जीतना कठिन है और इसलिए वो पीछे हटे हैं। और दूसरी कांग्रेस की अंतरकलह भी इसका एक कारण होगा।
दरअसल खंडवा उपचुनाव को लेकर अरुण यादव के नाम पर कई दिनों से खींचतान चल रही थी। kamal nath बार बार सर्वे के आधार पर टिकट देने की बात कहते रहे हैं। अरुण यादव के इनकार की एक वजह ये सर्वे भी हो सकता है। वजह जो भी हो, लेकिन पंजाब से लेकर छत्तीसगढ़ तक नेताओं की खींचतान से जूझ रही कांग्रेस की सेहत के लिए अरुण यादव का ये एपिसोड ठीक तो नहीं कहा जा सकता।
नमस्कार, मैं हूं शरद द्विवेदी और हमारा आज का मुद्दा है और सियासत की ना। एक चर्चित गीत है, दिले नादां तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। कांग्रेस की अगर हम बात करें तो यही जो मिसाल है, ये उसकी तरफ इसका रुख करने का दिल करता है कि भाई कांग्रेस आपको हुआ क्या है और आखिर इस मर्ज की दवा क्या है। कैप्टन अमरिंदर सिंह को क्या हो गया, नवजोत सिंह सिद्धू को क्या हो गया, छत्तीसगढ़ में कौन सी हवा प्रवेश कर गई, राजस्थान में तो वो हवा जो Madhya pradesh से छूकर गुजरी दो हज़ार अठारह के चुनाव में ही दोनों राज्यों को प्रवेश कर चुकी थी। लेकिन बड़ी बात यह है कि एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक क्रम चलता ही चला जा रहा है और ऐसा लगता है कि कांग्रेस के नेताओं को उनके हाल पर छोड़ दिया गया। ये कहा गया है कि भैया बहुत बड़े मसले हैं, आप लोग जो विषय उठा रहे हैं ये बहुत ही प्राथमिक स्तर के विषय हैं और इसमें इसमें तो हम हस्तक्षेप करने का भी कोई औचित्य नहीं समझते हैं। लेकिन यही वो जटिलता है, वो चुनौती है कि जहां व्यक्ति एकांकी होता है तो फिर वो चिंतन का अपना सिरा पकड़कर उसी सुरंग में प्रवेश करके ऐसा दौड़ता चला जाता है कि फिर आप उसका पीछा भी करेंगे तब भी अंधेरों के सिवा कुछ हाथ नहीं लगेगा। ये तो थोड़ी दार्शनिक व्याख्या हो गई, लेकिन सवाल यह है कि आखिर अरुण यादव की इस ना के पीछे कारण क्या है? क्या ऐसा दावा है जैसा बीजेपी क्लेम कर रही है कि हम सभी सीटें जीतेंगे? क्या ऐसा कोई सर्वे में रहस्य है जिसकी वजह से वो अपनी प्रतिष्ठा को इंटैक्ट करने के लिए कि क्यों लड़कर फिर एक बार पराजय का अपने ऊपर लेबल लगाकर, क्योंकि आगे टिकट में मूल्यांकन तो ये होता है, या फिर उनको लगता है कि नहीं दे रहे हैं टिकट तो अपन पहले ही बाहर हो जाइए, क्योंकि ये भी एक बड़ी प्रक्रिया रहती है कि जिस राजनेता को कह दिया जाता है कि आप गरिमा से स्वयं ही कह दीजिए कि मेरी दावेदारी मैं निरस्त करता हूँ। और तीसरी बात है कि एक सिरा ये भी है कि साहब इसके बाद आपके घर बड़ा नेता जाए तो कहा जाए ठीक है साहब अब आए हैं, मन तो नहीं था, ये ये कारण थे, लेकिन अब लड़ रहे हैं, हम तो पार्टी के सिपाही हैं। क्या है इसके पीछे कारण, सच्चाई, आज इसी पर बात करेंगे। जो मेहमान हमारे साथ हैं उनसे मिलिए। हमारे साथ हैं दिनेश गुप्ता जी, वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक विश्लेषक, और बहुत उनके अभिन्न साथी भी पत्रकारिता के दौर के और राजनीति का चमकता हुआ चेहरा है यशपाल सिंह सिसोदिया, सीनियर बीजेपी के विधायक हैं और चौथा संसार से उनका भी जहां तक मुझे ध्यान है जुड़ाव है। और दिनेश जी चौथा संसार के एक बहुत मजबूत स्तंभ रहे हैं। तो ये दोनों मित्रवत आज खूब बतियाए भी होंगे इस कार्यक्रम में, जब विधिवत हमने शुरुआत नहीं की थी।
और बहुत अच्छी बात है क्योंकि पत्रकारों का राजनीति में आना, हम लोग बड़े पक्षधर हैं इसके, इसलिए नहीं कि हमारी जमात को आवाज़ मिलती है और मजबूती से, इसलिए कि एक पत्रकार समाज की विद्रूपताओं को बहुत करीब से देखता है और राजनीति उसको वो अवसर देती है कि वो उन जटिलताओं को, उन विद्रूपताओं पर एक्शन भी ले सके। हमारी तो कलम चलती है या ज़ुबान से हम बोलते हैं, लेकिन जब आप एग्जीक्यूटिव में या आप पॉलिटी में आते हैं तो आप उसे कर पाते हैं। हमारे साथ हैं ऐसे ही एक विधायक कांग्रेस के रविंद्र सिंह तोमर जी, उनका मैं बहुत स्वागत करता हूं। तो ये दो विधायक आज रहेंगे। सबसे पहले विषय प्रवर्तन के लिए मैं दिनेश जी को आमंत्रित करता हूं। दिनेश जी, क्या कुछ हो सकता है, क्या खास हो सकता है जिसकी वजह से ये बड़ा फैसला अरुण यादव जी ने लिया?
देखिए शरद जी, जो कांग्रेस पार्टी है उसमें आजकल जितने जितने तरह का घटनाक्रम है उसमें कुछ भी हो सकता है।
हम्म
जिसे आप देखिए कि जो दावेदारी से वापस लेना ये थोड़ा सा लोगों को चकित तो करता है, क्योंकि आपको टिकट दी जा रही है ये कोई तय नहीं हुआ, क्योंकि जो है जब आपको दी जा रही हो मना करने के, कांग्रेस पार्टी में तो ऐसे भी घटनाक्रम हुए ना कि आपको टिकट दी, अगले दिन किसी दूसरी पार्टी में आदमी चला गया।
हम्म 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 हम्म
तो चलिए ये उसके इस लिहाज से तो अरुण यादव जी ने ठीक किया कि टिकट मिलने से पहले ही कह दिया कि हम नहीं जाएंगे। लेकिन मुझे जो लगता है कि जो सीट का, खंडवा लोकसभा सीट का जो मिजाज है वो कहीं ना कहीं उनके अनुकूल उनको नहीं लग रहा होगा।
हम्म
उनका खुद का भी एक आकलन होगा कि हम इस इस जो है ग्राउंड पर खेलेंगे और मौजूदा परिस्थिति में खेलेंगे तो कहीं जो है हिट विकेट या कैच आउट की कोई संभावना ना बन जाए।
हम्म हम्म ना बन जाए।
क्योंकि पार्टी का सर्वे अलग चीज़ है, आदमी खुद का एक दावेदार का भी एक आकलन होता है और उसमें आप आगे बढ़ के ये कहें कि ठीक है मैं नहीं लड़ना चाहता, पारिवारिक कारण है, तो मुझे यही कह सकते हैं कि वो जो सम्मानजनक जो है आप एग्जिट आपने ली है, और यदि कोई भविष्य में जब पार्टी का सर्वे में आपसे बेहतर कोई होगा, निश्चित तौर पर पार्टी ने भी जो स्वीकार किया है तो उनकी निगाह में होगा कि जो क्षेत्रीय संतुलन के हिसाब से ठीक होगा, तो वो भी अब सामने आ जाएगा।
हम्म
मुझे इसकी संभावना बहुत कम लगती है कि आगे उनको कोई मनाने जाएगा जिस तरह का कांग्रेस का मिजाज अभी है।
लेकिन शेरा साहब की उस बात को बड़ा ये बल मिलेगा अगर ऐसा हुआ तो कि साहब सर्वे में नाम तो हमारी श्रीमती जी का है, आरंभ से है। चलिए देखते हैं, वक्त बताएगा क्या है। यशपाल जी, आपकी पार्टी का मसला नहीं है, लेकिन आपकी पार्टी कांग्रेस के मसलों में जितनी रुचि लेती है वो जग जाहिर है और इसकी राजनीतिक कारण भी हैं, अपने निहितार्थ भी हैं। चलिए, आप किस तरह देखते हैं इस विषय को? फिर आपकी पार्टी का विषय नहीं है लेकिन फिर भी। जी।
नहीं नहीं, चूंकि राजनीति के क्षेत्र में काम करते हैं, बड़ी पार्टी का प्रतिनिधित्व करते हैं शरद जी, और आप जैसे वरिष्ठ पत्रकार और स्थितियों को देखने और परखने और भांपने वाले जब आप जैसे पत्रकार होते हैं, स्वतंत्र पत्रकार होते हैं, और जब डिबेट आती है, जब कुछ संपादकीय लिखा जाता है, तब निश्चित रूप से हमारी आपकी आपकी क्रिया हमारी प्रतिक्रिया, आपकी क्रिया हमारी प्रतिक्रिया, तो इसमें स्वाभाविक है कि भले ही हमारी पार्टी का मसला नहीं है, लेकिन जो कुछ परिदृश्य आपने बताया तो मैं भी उसको थोड़ा सा आगे बढ़ाने की कोशिश करूंगा कि कांग्रेस अभी कहाँ है, कांग्रेस किस स्थान पर है। पंजाब से लेकर के, राजस्थान से लेकर के, खंडवा से लेकर के, जोबट से लेकर के, देखिए अब सुलोचना जी कल भारतीय जनता पार्टी की तरफ आ गई। तो ये मैं दो चीज़ अभी आपकी व्याख्या के दौरान बैठे बैठे जब आप अपने बहुत अच्छे से आप विश्लेषण कर रहे थे, हमारे मालवा में एक कहावत है कि नई नई कितने बाल, बोले थोड़ी देर रुको अभी सामने आ जाएंगे, जब हेयर कटिंग सैलून पे जाता है।
सामने
और एक ये भी है कि माजना बिगड़ने से पहले अपने आप को सुधार लो ताकि कहीं कल से कहीं माजना अपना बिगड़ ना जाए, ये मालवा की कहावत है।
जी जी।
और मुझे लगता है कि ये भांप गए हैं श्री अरुण यादव जी, और उनकी बाइट मैंने बहुत ध्यान से सुनी आज शरद जी, चूंकि आज मैं bhopal में ही था।
जी।
तो देखिए उन्होंने जो बात कही कि kamal nath जी का अध्यक्ष के रूप में उन्होंने नाम लिया कि मुझे बड़ा उनका मार्गदर्शन और उनकी बड़ी मुझे मदद मिलती है, लेकिन अन्य राजनीतिक में कांग्रेस की पार्टी के नेताओं का उन्होंने नाम नहीं लिया। दूसरा उन्होंने बाइट में एक बात और आपने ध्यान से सुना होगा, मैंने सुना कि एक उन्होंने कहा कि एक तो काबिल व्यक्ति को टिकट मिले, योग्य व्यक्ति को टिकट मिले, और दूसरा उन्होंने ये भी कहा कि युवा को मिले। मतलब योग्यता के मापदंड में शायद अपने आप को अरुण जी पीछे मान रहे हैं। और जैसा कि सर्वे का मामला बताया, kamal nath जी बार बार कह रहे हैं कि मैं सर्वे करवा रहा हूं। अब ये सर्वे की रिपोर्ट की भनक यदि अरुण जी को अपने लिए, अपने दल के लिए प्राप्त हो गई है, तो उन्होंने फिर आगे चल करके और सोनिया गांधी जी को तक का पत्र लिख दिया। देखिए जो व्यक्ति चुनाव प्रचार में काम करने की बात कर रहा है कि मैं चारों सीटों पर काम करूंगा, पार्टी का काम करूंगा और टिकट ना लूंगा पारिवारिक कारणों से, ये थोड़ा सा मुझे अचरज भरा उनका बयान लग रहा है कि एक तरफ वो पार्टी को जिताने की बात भी कर रहे हैं और पलायन भी कर रहे हैं। तो ये राजनीति में, और फिर वो वरिष्ठ नेता है, ऐसा भी नहीं कि उम्र के उस पड़ाव पर चले गए हों तो। और अभी लगातार देखिए एक अक्टूबर से लेकर के चार अक्टूबर तक आपका विश्लेषण भी मैंने देखा, उन्होंने चार दिन में जिस प्रकार से वक्तव्य को बदले हैं, तो ऐसा क्या कारण पड़ा है? शेरा का ताल, शेरा भैया का ताल ठोकना, या परिस्थितियां भी कांग्रेस के पक्ष में नहीं चल रही है, ये स्थिति की नजाकत को अरुण यादव जी समझ गए और समझ गए तो इसलिए उन्होंने विड्रॉ करना ही ज्यादा उचित समझा, ऐसा मैं महसूस करता हूँ।
जी, बिल्कुल। तोमर साहब के मन में कोई विचार बड़ा गहरा उमड़ा है, उन्होंने तुरंत कुछ हस्तक्षेप करने की मंशा भी जाहिर की। बताइए तोमर साहब, आपके पास क्या क्या दलील है आपकी? जी।
देखिए, मेरा तो ये कहना है, ये प्रजातंत्र है, इसमें हर व्यक्ति स्वतंत्र है।
हम्म जी।
अगर अरुण यादव जी, जो कि अभी चर्चा हमारे माननीय सिसोदिया जी कर रहे थे, हमारे बस पत्रकार जी ने भी कहा और मैंने आपकी भी चर्चा सुनी, प्रजातंत्र में हर व्यक्ति स्वतंत्र है।
हम्म हम्म
हमारे माननीय अरुण यादव जी प्रदेश के अध्यक्ष रहे, मिनिस्टर रहे और सेंट्रल में मिनिस्टर रहे, तो मैं समझता हूं कि वो अरपक परपक्व नेता हैं और एक बड़ा चेहरा है प्रदेश का।
हम्म हम्म
और उन्होंने बहुत साफ शब्दों में कहा आप सबके सामने कि हमारा पारिवारिक कारण हो सकता है, हमारा कोई निजी समस्या हो सकती है, लेकिन ये कोई इतना बड़ा इश्यू नहीं है कि इसको लेकर के भारतीय जनता पार्टी इतना ज्यादा खुश हो गई हो कि अब हम चुनाव के मैदान में उपचुनाव में जाकर के हम सारा का सारा जो है जनता ने हमको सैंपल दे दिया, अरुण यादव जी अगर टिकट के लिए मना कर रहे हैं। मैं कह रहा हूं आपसे, ये तो बहुत आ, मैं समझता हूं ये कोई जनता के लिए इस, इस, इन चीजों से क्या संबंध है। मैं कह रहा हूं कि चार सीटों पर अभी चुनाव होने जा रहा है। अभी जैसे माननीय सिसोदिया जी ने कहा कि कुछ समय बाद रिजल्ट सामने आ जाएगा, ये बिल्कुल उन्होंने बिल्कुल सही बात कह दी कि ये रिजल्ट अभी सामने आने वाला है। चारों सीटों पर कांग्रेस पार्टी का परचम फहराने वाला है। जनता कांग्रेस को मैंडेट देगी, कांग्रेस को चुनाव जिताएगी, क्योंकि कांग्रेस का ये उपचुनाव पीछे हुआ था अभी दमोह में और उसका रिजल्ट आया, तो ये सब कुछ सामने आने वाला है। ये मैं समझता हूँ माननीय अरुण यादव को लेकर के, अरुण यादव को लेकर के इतना बड़ा कोई
तोमर साहब, यही तो सवाल है जी, ये ये यही सवाल मैं आपके सामने यही सवाल मैं रख रहा हूं आपके सामने कि जब आप ये दावा कर रहे हैं कि दमोह की सफलता आप आगे भी दोहराएंगे चार उपचुनाव में, ये कांग्रेस का दावा है, तो ऐसे में एक युवा नेता टिकट टिकट को क्यों ठुकराएगा
ये दावा दावा ये दावा मैं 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 स्वयं मैं दावा ये अपनी ओर से नहीं कर रहा हूँ, ये दावा जनता कर रही है। जनता आज पूरे प्रदेश में चुनाव करा लिया जाए, मैं ये तो उपचुनाव की बात कर रही थी, आज पूरे प्रदेश में चुनाव हो जाए तो कांग्रेस पूर्ण बहुमत नहीं, भारी बहुमत से आ जाएगी, क्योंकि जनता के मन में ये पीड़ा है कि भारतीय जनता पार्टी ने जो छलावा किया है जनता के साथ, जो जिस प्रकार से ये ये देखिए, मैं आप भरत जी, मेरा मेरा निवेदन ये है,
सर? फिर टिकट क्यों ठुकरा रहे हैं अरुण जी? ठुकरा नहीं रहे, मतलब मना कर रहे हैं। जी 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 जी
टिकट ठुकराने वाली बात जहां तक आप कह रहे हैं,
जी हम्म
मेरा तो मैंने तो आपसे पहले शुरू में एक बात कह दी कि हर व्यक्ति स्वतंत्र है।
हम्म जी
आदरणीय अरुण यादव जी को पूरी स्वतंत्रता है कि वो अगर चुनाव लड़ने की बात कहेंगे तो पार्टी उस, उनके लिए कोई मना नहीं किया गया, किसी ने मना किया क्या?
हम्म हम्म हम्म
अगर वो स्वयं नहीं लड़ना चाह रहे तो उनका निजी कारण और पारिवारिक कारण उन्होंने बता दिया ये चीज, ये कोई इतना बड़ा इश्यू नहीं है।
तो क्या इसको हम ये भी माने कि पार्टी दबाव डाल भी सकती है लड़ने के लिए?
बिल्कुल, अगर मैंने आदरणीय kamal nath जी ने, हमारे किसी भी नेता ने कांग्रेस पार्टी के अभी तक यहाँ प्रदेश से लेके सेंट्रल तक क्या अरुण यादव जी के लिए किसी ने मना किया है कि आप चुनाव नहीं लड़ेंगे?
हम्म हम्म हम्म
ये तो उनकी स्वेच्छा है, उन्होंने अपनी इच्छा से ये ये बात कही है। अभी पार्टी का सर्वे है और अगर पार्टी को ये लगेगा कि ये आदमी हमारा जीतने वाला है, जिताएंगे, तो उनको आगे लाएंगे मैदान में, ऐसा कोई बात नहीं।
दिनेश जी, आपकी फिर इस दलील में दम लगता है। अगर रविंद्र सिंह जी की मैं बात, तोमर साहब की बात को देखूं तो इस बात में दम लगता है कि क्या कहीं कुछ ऐसा मैसेज है वहाँ कि अरुण जी को ऐसा लगा कि ठीक दिशा में चीज़ें नहीं जा सकती हैं, अगर उनकी दावेदारी की हम बात करें। और आप क्या देखते हैं इसके पीछे, क्योंकि ये जो कांग्रेस का दावा है कि साहब सब कुछ हमारे पक्ष में है, सब कुछ चीज़ें बेहतर हैं, वो महंगाई की बात कर सकते हैं, वो तमाम और बिंदु उठा सकते हैं, आ, लेकिन इसके बाद किसी, क्योंकि हमने टिकट के लिए मना करते, आ, मतलब रेयरेस्ट ऑफ the rare जैसी एक चीज़ दिखती है कि कोई नेता कहे, बल्कि अनिच्छा से लोग चुनाव लड़ते हैं लेकिन ना नहीं कहते हैं।
शरद जी, दो चीज़ें इस पूरे घटनाक्रम में बहुत महत्वपूर्ण हैं। एक तो ये कि पिछले दिनों का जो घटनाक्रम है अरुण यादव जी और kamal nath जी को लेके, खासकर ग्वालियर में जो हिंदू महासभा का मामला हुआ, फिर उन्होंने जिस तरह से सार्वजनिक प्रतिक्रिया व्यक्त की, ये सामने तो आया कि दोनों आमने सामने हैं, कॉन्फ्लिक्ट है किसी बात को लेके।
हम्म हम्म
तो जब आप वही अध्यक्ष हैं, उनको टिकट तय करना है, तो निश्चित तौर पर यह होता है कि सॉफ्ट कॉर्नर तो नहीं होता आपके आपको लेकर राजनीति में, भले ही आप विनिंग हो ना हो, क्योंकि हमने तो ये भी देखा है कि कांग्रेस ने विनिंग को एक तरफ करके जो है ऐसे लोगों को टिकट दिया जो जमानत तक गंवा सके।
हम्म
ये तो राजनीतिक कारण है। दूसरा, जब क्षेत्रीय समीकरणों को आप देखते हैं कि इस वक्त जो जैश है, हम जो आदिवासी आंदोलन बहुत दिनों से उस इलाके में देख रहे हैं, नेमावर की घटना हुई या जो बड़वानी में एक कांग्रेस ने बड़ा शो किया, तो कहीं ना कहीं जो आदिवासियों की पॉलिटिक्स है वो उसमें एक जैश भी बहुत बड़ा केंद्र बिंदु है। और जैश की चुनौती, वो चुनौती भी है, चेतावनी भी है, उसे आप कहिए कि उन्होंने कहा है कि हमें हमारे किसी व्यक्ति को टिकट दिए कांग्रेस पार्टी, नहीं तो वो एक मैदान में उतारेंगे। तो एक कोई हम ये मान सकते हैं कि कांग्रेस की कोई रणनीति हो कि जयेश के किसी आदमी को दे दें, या ऐसे नाम पर है जिसमें जयेश अपना कोई एक कैंडिडेट खड़ा कर दे तो वोटों का डिवीजन हो जाए, तो उसमें जो एक और आप हार का जो संभावना है वो अरुण यादव के कैरियर पर जो है कहीं ना कहीं डेंट तो लगा सकती है। आप देखिए जो अरुण यादव जी का जो कैरियर है बहुत फास्ट ग्रोइंग कैरियर रहा उनका। जब वो राजनीति में आए, सेंट्रल मिनिस्टर बन गए, पी सी सी भी बहुत जल्दी बन गई, इवन आप ज्योतिरादित्य सिंधिया से भी जल्दी बन गए थे वो, उनका जो सेंट्रल मिनिस्टर बने, लेकिन वो वहाँ ठहर नहीं पाए पिच पे।
हम्म
आपने देखा था ना कि जब डॉक्टर मनमोहन सिंह ने उन्हें मंत्री बनाया तो बहुत लंबे नहीं चल पाए। तो तो बहुत सारी जो चीज़ें हैं कहीं ना कहीं आपके अंदर कैपेसिटी को आप किस तरह से शो करते हैं ये भी बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि ये इलेक्शन जो है, जैसा दमोह के जो चुनाव परिणाम थे, तो कांग्रेस पार्टी भी चाहती है कि जो एक मनोवैज्ञानिक दबाव बना है भारतीय जनता पार्टी पे वो बरकरार रहे।
लंबे नहीं चले जी।
तो उसके लिए हो सकता है कि आपको यदि कंप्रोमाइज़ करना भी पड़े, अरुण यादव यदि कोई कंप्रोमाइज़ इस तरह से कर रहे हैं तो यही मानना चाहिए कि पार्टी हित में कर रहे हैं वो।
यशपाल जी, अरुण यादव जी नहीं तो कोई और सही, और हो सकता है कि कोई मजबूत कैंडिडेट ही हो, क्योंकि चुनावी राजनीति में कई बार अपेक्षाकृत नए चेहरे ज़्यादा ताकत के साथ सामने आ जाते हैं। मैं नहीं कहता कि अरुण यादव जी कोई कमज़ोर कैंडिडेट हैं, लेकिन बीजेपी जिस तरह से प्रतिक्रिया उत्साह से भरकर दे रही है, उससे तो ऐसा ज़रूर लगता है कि अरुण यादव जी के तथाकथित, अभी मैं नहीं कहता मैदान से हट गए, लेकिन उनके ये मंशा जाहिर करने से बीजेपी काफ़ी प्रसन्न दिख रही है।
देखिए शरद जी, ये भी आ, सोचना पड़ेगा कि कहीं ये अरुण यादव जी का भावनात्मक ब्लैकमेलिंग, इमोशनल ब्लैकमेलिंग तो नहीं है, क्योंकि शायद उनको ये तो लग गया है और तभी उन्होंने अपनी बाइट में कहा है कि निष्ठावान कांग्रेसी। इसका मतलब उनको लग रहा है कि कोई बाहर का ऐसा व्यक्ति को टिकट मिलने की संभावनाएं बन रही है जो उन्हीं के दल के लोग अरुण यादव जी को काटते हुए उन लोगों को लाने का प्रयास कर रहे हैं जिनकी निष्ठा पार्टी के प्रति नहीं है, ऐसा मैंने बाइट में सुना है।
हम्म हम्म हम्म
दूसरा, आदरणीय गुप्ता जी ने जो बात कही बहुत ठीक बात की कि वो अच्छे पिच पर खेलने वाले व्यक्ति है, लेकिन पिच पर खेलने से उन्हें रोका जा रहा है, उन्हें इस बात में भी रोका जा रहा है। शरद जी, मुझे आश्चर्य हो रहा है कि कांग्रेस ने Madhya pradesh में कभी भी ओबीसी को आगे नहीं बढ़ने दिया, कभी भी आदिवासी को आगे नहीं बढ़ने दिया। अब अरुण यादव जी की अगर बात करें और ओबीसी के इस समय में जब kamal nath जी उनका पूरा दल बिल्कुल दम दम से कह रहा है कि ओबीसी का तो भला हमने किया और सत्ताईस परसेंट वाला हमने किया, तो आज ओबीसी के उस व्यक्ति को पलायन करने की कहाँ जरूरत पड़ रही है? वो सरेंडर क्यों होने की ओर अग्रसर हो रहा है? वो सोनिया गांधी जी को क्यों चिट्ठी लिख रहे हैं? इतना कद्दावर नेता जो पी सी सी का अध्यक्ष पहले ही बन गए, जो सेंट्रल में मिनिस्टर पहले ही बन गए, तो ये कांग्रेस एक नया नाम खड़ा करके और कहीं ना कहीं ओबीसी की फिर हत्या करने की ओर अग्रसर हो रही है, ऐसा मुझे लगता है।
तोमर साहब देखिए, इसमें ये ओबीसी फैक्टर भी बीजेपी की तरफ से उत्पन्न किया गया है। खैर ये सियासत के पहलू हैं और ये रहेंगे। आ, आप मुझे ये बताइए कि, हाँ जी बोलिए बोलिए, चलिए आप बोलिए।
द्विवेदी जी, मेरा निवेदन मेरा जी
हम्म
ये मेरा निवेदन तो साफ है। माननीय ने अभी जो चर्चा की और आप सबके माध्यम से जो मैं सुन पा रहा हूँ, मेरा तो मेरा तो कहना यह है कि ये क्या भारतीय जनता पार्टी, क्या कांग्रेस की ये टिकट वितरण वाली प्रणाली को लेकर के ही प्रदेश का विकास करना चाहती है कि कांग्रेस किसको टिकट देगी, किसको नहीं देगी, कौन चुनाव लड़ेगा, कौन नहीं लड़ेगा, इससे सारा प्रदेश का विकास हो जाएगा, इसी से देश का विकास हो जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
आज स्थिति क्या है, कितनी बेरोजगारी भयावह बढ़ी हुई है, कितनी महंगाई बढ़ी हुई है, प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर क्या बोल रहा है, क्या स्थिति है, इन सब चीजों पर भारतीय जनता पार्टी कोई चर्चा नहीं करना चाहती। माननीय मुख्यमंत्री जी उद्घाटन कर आते हैं, हमारे दिल्ली में अस्सी करोड़ की घोषणा कर गए चुनाव में। इसके बाद क्या वो अस्सी करोड़ रुपए की घोषणा करने के बाद मैंने कई बार वो प्रश्न उठाया, क्या उसकी चिंता की उन्होंने कि वो अस्सी करोड़ रुपए की घोषणा की है, एक साल होने जा रहा है, उसमें कितने करोड़ दिल्ली में आ गए? तो मैं ये कह रहा हूँ कि ऐसा ही पूरे प्रदेश में हाल है। और आज दिल्ली की सड़कों पर एक वर्ष से ऊपर होने जा रहा है, किसान बैठे हुए हैं।
आंदोलन कर रहे हैं, हजारों लोग मर गए, लेकिन सरकार को उसकी चिंता नहीं है। केवल कांग्रेस पार्टी किसको टिकट दे रही, किसको टिकट नहीं दे रही है, क्या इसी पे भारतीय जनता पार्टी का विकास टिका हुआ है? मैं पूछना चाहता हूं आपके माध्यम से। इसलिए मेरा निवेदन ये है कि वो अपने गिरेबान में झांकें, कांग्रेस किसको टिकट देगी किसको नहीं देगी, जी जनता निर्णय करेगी कि किसको चुनाव जीता जिताएगी जनता, किसको चुनाव हराएगी। ये अभी रिजल्ट में सामने आएगा। मैं कह रहा हूं कि चार की चारों सीटें कांग्रेस पार्टी के खाते में जाने वाली हैं। ये भारतीय जनता पार्टी के सभी लोगों को पता है, इसीलिए वो ध्यान भटकाने के लिए ये नई नए मुद्दे लाने की कोशिश करते हैं।
तोमर साहब, लेकिन ये सवाल बराबर बना है, जो मुद्दे आप कह रहे हैं वो बिल्कुल वाजिब हो सकते हैं, होंगे ही, जनता से जुड़ी कोई भी चीज़ जो है वो वाजिब ही होती है। लेकिन प्रश्न ये है कि आप जैसा बड़ा क्रिकेट की भाषा में मैं कहूँ कि लूज बॉल तो आप ही देते हैं। महंगाई पर जब बात शुरू होती है तो कैप्टन अमरिंदर सिंह कुछ बोल जाते हैं, महंगाई और तमाम चीज़ों पर कुछ बात होती है तो अरुण यादव जी अगर अनिच्छुक थे तो ये सब बात सोशल मीडिया के जरिए कहने की जरूरत क्या थी ये सब चीजें भाई?
देखिए, एक द्विवेदी जी, मेरा मे, मे, मेरा
ये जी बोलिए।
मेरा मेरा निवेदन मेरा निवेदन दुबे जी ये है कि मैं आपसे बार बार एक बात कह रहा हूं कि ये व्यक्तिगत स्वतंत्रता प्रजातंत्र का पहला और असली गुण है।
हम्म जी हम्म
अगर अरुण यादव जी ने कोई अपनी मंशा जाहिर कर दी, इसमें कोई बहुत बड़ा इशू नहीं हो गया। और अरुण यादव से पार्टी के किसी वरिष्ठ नेता ने कह दिया क्या, ये ये कोई इशू नहीं है कि वो चुनाव लड़ेंगे नहीं लड़ेंगे, वो उनकी निजी, उन्होंने कहा भी है मीडिया में, ये भी तो कहा उन्होंने कि हमारी निजी परेशानी हो सकती है, हमारे पारिवारिक कारण हो सकता है। और अभी पार्टी ने ये फैसला नहीं लिया है कि चुनाव किसको लड़ाया जाएगा। ये बात जरूर है कि पार्टी ने ये जरूर कहा है, और ये मैं भी कह रहा हूँ, हमारे नेता आदरणीय kamal nath जी, आदरणीय राजा दिग्विजय सिंह जी, सबका, और वो अरुण यादव जी कोई छोटे नेता नहीं है, हमारे प्रदेश के अध्यक्ष रहे, कई बार मिनिस्टर रहे, तो मैं कोई मैं ये नहीं कह रहा हूँ।
चलिए जी जी
और वो पार्टी सर्वे भी करा रही, सर्वे में जिस सर्वे में, ये तो मैंने पहले भी कहा था एक डिबेट में, आपको ध्यान हो, आपके साथ बैठ करके कहा था कि कांग्रेस पार्टी सर्वे का आधार लेकर के टिकट की घोषणा करेगी।
जी
ऐसा कुछ भी नहीं है, ये मैटर नहीं है। मैटर तो ये है कि मैं भारतीय जनता पार्टी के माननीय मुख्यमंत्री जी से ये निवेदन करना चाहता हूं कि प्रदेश में जो हाहाकार मचा हुआ है, महंगाई इतनी बढ़ी हुई है, बेरोजगारी है, कई बार उन्होंने इन्वेस्टमेंट कर दी, इन्वेस्टमेंट ग्वालियर में भी हो गई, क्या कहीं उद्योग धंधे लगाने की बात हो रही जिससे नौजवानों को रोजगार मिल जाए?
चलिए मैं मैं लूंगा जवाब इसका, ये सिसोदिया जी से मैं जरूर छोटी टिप्पणी।
और जो परिसंपत्तियां बेचने का काम कर रहे, परिसंपत्तियां जो बेची जा रही हैं, क्या मैं निवेदन करूंगा कि उसको उसकी तरफ ध्यान हटा करके विकास की तरफ ध्यान लगाया जाए।
जी जी सिसोदिया साहब आप जवाब दे दीजिए। जी
देखिए देखिए शरद जी, कभी भारतीय जनता पार्टी लगातार चौदह पंद्रह वर्षों से Madhya pradesh में प्रतिनिधित्व कर रही है सरकार के रूप में, लेकिन हमने कभी ये नहीं कहा कि हम बेरोजगारों को ढोर चराने का प्रशिक्षण देंगे या हम बेरोजगारों को बैंड बजाने का प्रशिक्षण देंगे। और अगर प्राइवेट सेक्टर में अगर आप जाएंगे देखेंगे तो कितने सोलर प्लांट, कितने हमारे विंड पावर, कितने हमारे टोल नाके, ये सबको अगर आप जोड़ेंगे, Madhya pradesh की भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने इतना इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा किया है और इतना निजी पूंजी निवेश खड़ा किया है, तो उसमें इतने रोजगार तो मिले हैं जो कांग्रेस के पचास साल के जीवन में कभी नहीं मिले।
हम्म
अब कांग्रेस को तो क्या है कि लगता है कि बस नौकरी बेरोजगारी के नाम से, और आपने बेरोजगारी का भत्ता क्यों नहीं दिया चार हजार? आपके तो संकल्प पत्र में था, आपने एक को भी नहीं दिया, और जिनको सुविधा मिलती थी आपने सुविधाएं छीन ली। तो ये जी तो ये ये इस प्रकार से कांग्रेस तो अभी फिलहाल जो है वो सदमे में है।
मैं मैं आऊंगा आपकी तरफ तोमर साहब जी।
और जो हालात अभी पंजाब में हुए हैं, जो राजस्थान की ओर जिस प्रकार से हवा चल रही है, जिस प्रकार से Madhya pradesh में भी कांग्रेस छिन्न भिन्न है, कांग्रेस के पास अब नेता है ना नियत है ना नेतृत्व है। ले दे करके सीधे जाएंगे, चिट्ठा पत्रा करेंगे और जाएंगे राहुल गांधी के पास, जाएंगे सोनिया गांधी के पास। कांग्रेस वो वो घोड़ा है जिसके पास किसी को घुड़सवारी करने वाले के पास लगाम नहीं है, बिना लगाम के ये घोड़े दौड़ रहे हैं। इसलिए कांग्रेस खंडित खंडित है और कांग्रेस का कोई नेतृत्व करने वाला नहीं है।
मैं तोमर साहब का जी बोल लीजिए, चलिए बोल लीजिए जी,
मेरा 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 निवेदन है दुबे जी, मैं एक एक मिनट का समय लूंगा।
बहुत तीस सेकंड जी।
मैं ये पूछ रहा हूँ, मैं मैं बार बार कह रहा हूँ कि भारतीय जनता पार्टी के पास कोई मुद्दा नहीं है, सिर्फ कांग्रेस की आलोचना। आलोचना के अलावा मैं कह रहा हूं कि इस देश में तिहत्तर साल होने जा रहे हैं, ये भारतीय जनता पार्टी सात साल सत्ता में हो गए, केंद्र में पंद्रह सोलह साल माननीय मुख्यमंत्री जी शिवराज सिंह जी को हो गए। इस प्रदेश का क्या डेवलपमेंट हुआ? अभी भिंड की सड़क है, भिंड में अभी एक एक्सीडेंट में दस लोगों की मौत हो गई और उसमें से कम से कम दस लोग, दस ग्यारह लोग घायल हैं।
चलिए सर, ये हाँ हाँ जी जी
मैं ये कह रहा हूं कि अगर वो सड़क वास्तव में इन्होंने वहां सी एन सी कंपनी को एग्रीमेंट नहीं किया होता तो क्या वो फोर लाइन सड़क बनती?
चलिए चलिए चलिए, ये विषय महत्वपूर्ण है लेकिन आज का विषय ये नहीं है।
तो ये जाने क्यों जा रही बराबर? ये भारतीय जनता पार्टी का विकास है, ये सोलह साल के मुख्यमंत्री का विकास है।
जी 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 हम इस पर बात करेंगे, इस पर आगे बात करेंगे, जरूर करेंगे किसी और और विषय पर जब।
तो मैं मैं बात उसी पे वही कह रहा हूँ जो आप पूछ रहे हैं। मैं दुबे जी मैं वही बात कह रहा हूँ कि मैं कह रहा हूँ भारतीय जनता पार्टी को जिनके घर शीशों के हैं वो दूसरों घर में पत्थर फेंकने की बजाय अपना गिरेबान झांकें, अपना घर देखें, क्योंकि उनको ये जरूरी है कि वो लॉ एंड ऑर्डर उनके पास है, सरकार उनके पास है, वो आगे
जी जी लेकिन लेकिन तोमर साहब ऐसी हर सलाह लौट कर फिर हमारी तरफ भी आती है, मेरी तरफ भी आती है, कांग्रेस की तरफ भी आती है, बीजेपी की तरफ भी जाती है। दिनेश जी बहुत कम वक्त है मेरे पास, मुझे मुझे, मुझे
नहीं, मेरा मेरा तो निवेदन ये है कि सरकार सरकार जो चला रहे हैं उनकी जिम्मेवारी क्या है? वो अपनी जिम्मेवारी तय करें, वो बेरोजगारों को रोजगार दें, वो विकास की बात करें, वो
जी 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 ये ये अधिकार है आपका और ये सवाल आपको
तोमर साहब
महंगाई को
विधानसभा से लेकर सड़क
तोमर
कम करें,
तक।
साहब हम तो सरकार चला रहे हैं, आप सर्कस चलाते थे।
वो और ढाई ढाई लाख करोड़ रुपया कर्जा लेकर के मैं आज आज Madhya pradesh का जो बच्चा Madhya pradesh में पैदा हो रहा है उस पर
kamal nath जी ने सर्कस चलाया, हम सर्कस हम सरकार चला रहे हैं।
चलिए चलिए सर सर तोमर साहब अब हो गया भाई, कंक्लूडिंग रिमार्क ले लूं मैं जल्दी से दिनेश जी का।
इकतीस सौ रुपया कर्जा है, वो किसकी then है? ये भारतीय जनता पार्टी की देन है।
दिनेश जी मुझे मुझे ये बताइए कि तोमर साहब वाजिब बात कर रहे हैं कि जनता से जुड़े मुद्दे उठाइए और जनता के बीच में पैठ बनाइए, लेकिन ये कांग्रेसी अरुण जी को अगर जो भी कारण हो उनका, लेकिन इस तरह सार्वजनिक रूप से सामने आना किसी रणनीति का या किसी ऐसी चीज़ का तो संकेत है जो सामान्य नहीं है।
आज जो बच्चा पैदा हो रहा है प्रति व्यक्ति।
तो कांग्रेस ही अपने पत्ते जिस तरह से आज महंगाई का मुद्दा, क्या अगर अमरिंदर सिंह और सिद्धू साथ बैठ जाते तो बड़ा मसला होता। छत्तीसगढ़ में वो हवा हमें दिख रही है, राजस्थान में बराबर बनी हुई है, तो ये आखिर कब तक चलेंगी ये चीज़ें? कांग्रेस खुद ही सबोटाज कर जाती है कई बार।
कांग्रेस की प्रॉब्लम उसके नेता ही हैं शरद जी, कोई दूसरे नहीं है। आप खुद अरुण यादव जी का देखिए, जब वो चुनाव को लेकर एक कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक थी पी सी सी में, तो वो नहीं आए थे।
हम्म
जिस तरह का सज्जन वर्मा जी का रिमार्क था वो भी अरुण यादव जी के लिए उसको हम बहुत बेहतर बेहतर बेहतर
नहीं, वो खंडवा में मीटिंग कर रहे थे वो।
जी जी।
रिमार्क नहीं कह सकते, क्योंकि जो नेता है जिनको पार्टी ने दिया है, यदि वो केवल अपने से ऊपर पार्टी को नहीं मानेंगे तो चाहे पंजाब हो, Madhya pradesh हो या कहीं भी, कांग्रेस की प्रॉब्लम केवल ये है कि हर नेता अपने आप को पार्टी से ऊपर रखे हुए है। और ये जो ओ बी सी पॉलिटिक्स की जो अभी बात हो रही थी, तो उसमें कहीं ना कहीं अरुण यादव जी को ये लगता है कि कांग्रेस में उनके अलावा कोई शायद ओ बी सी फेस नहीं है, इसके कारण कांग्रेस को भी कम कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश के भी चुनाव हैं, वहाँ यादव फैक्टर भी एक बहुत महत्वपूर्ण फैक्टर होता है। तो कहीं ना कहीं जो मैसेज है वो कांग्रेस पार्टी के पक्ष में नहीं होगा, इसको भी शायद वो ध्यान में रखे हुए।
आपके हमारे घर में भी कई बार पेचीदगियां, जटिलताएं पारिवारिक मसलों को लेकर आती हैं, लेकिन कोई ना कोई ऐसा बुजुर्ग ज़रूर होता है, वो हमारे पिता भी हो सकते हैं, हमारे दादा भी हो सकते हैं, और कई बार तो ऐसा भी होता है कि परिवार ही के लोग बैठ के तय करते हैं कि जबलपुर वाले ताऊ जी को बुला लो भैया, बे सब सब मानत है उनकी बात, बे समझा देंगे सबको, तो वो जबलपुर वाले ताऊ जी आ जाते हैं। कांग्रेस में ये जबलपुर वाले ताऊ जी अभी नजर नहीं आ रहे सर, कि जो आए बैठे और अरुण यादव से कहो लाठी मारेंगे यार, क्या बोल रहा है, अभी जरूरत है क्या ये बोलने की। फिर kamal nath जी के भी पास जाएं कि प्रभु थोड़ा संभालें जरा, देखें बच्चा नाराज होगा तो बिठा लें अपने पास, सब सेटल हो जाएगा सारा मसला, कोनो दिक्कत नहीं है। लेकिन ये ताऊ जी या पिताजी या प्रपितामह जी या दादाजी कांग्रेस में अभी है नहीं सर। इसीलिए जितने मुंह उतनी बातें। हर व्यक्ति ऐसा नाराज मुन्ना हो गया है जिसको मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले हूँ या सत्ता रूपी खिलौना ले हूँ। भैया बड़ा कठिन होगा इसमें किसी समाधान तक पहुंचना, कहीं ना कहीं तो किसी जबलपुर वाले ताऊ जी को सामने आना उनका बड़ा अपरिहार्य होता है। और तोमर साहब की मुस्कुराहट बता रही है कि निगाहें तो भीतर से उनकी भी ढूंढ रही हैं कि दिमनी में मिल जाएं, मुरैना में मिल जाएं, भिंड में मिल जाएं, कहीं ऐसे ताऊ जी मिले तो जरूर। बहुत धन्यवाद तोमर साहब, बहुत धन्यवाद <laughs> या सिसोदिया जी, और बहुत धन्यवाद दिनेश जी।
ठीक है।
नमस्कार।